Good morning U.K.G class, कैसे हैं आप बच्चों? आज आपका मैथ्स का पेपर है, तो आप सभी के लिए ऑल द बेस्ट। चलिए बच्चों, अपनी रबड़, पेंसिल और शार्पनर और कॉपी लेके बैठ जाइए। कॉपी जो आपकी एग्ज़ाम वाली कॉपी है उसमें आप अपना नाम डालिए जल्दी से, क्लास डालिए, विषय डालिए एंड डेट। आज डेट कौन सी है? ट्वेंटी एट मंथ टेन और ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी। तो चलिए अब आपका पेपर देखते हैं कैसा आ रखा है। ओके, आपका सब्जेक्ट है जिसका पेपर है मैथ्स, जो आपका फिफ्टी मार्क्स का है। ओके बच्चों, तो चलिए आप ध्यान से सुनिएगा और अपनी कॉपी में ध्यान से लिखिएगा। ओके, पहला प्रश्न है आपका write the back counting fifty to one. आपने बैक काउंटिंग लिखनी है फिफ्टी टू वन, जो आपका टेन मार्क्स का है। Okay, question number two, tick the big one and cross the big sorry small one. एक बार फिर रिपीट कर रही हूँ, tick the big one and cross the small one, यानी कि आपने टिक मारना है जो आपका बिग मनी बड़ा है और स्मॉल मनी छोटा है, उसमें आपने क्या करना है, टिक आप बिग वाले पे मारेंगे एंड क्रॉस स्मॉल वाले पे मारेंगे। आपको नीचे दे रखा है ए पार्ट जिसमें पिक्चर्स है, साथ में बॉक्स है, तो आपने देखना है कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है, उसमें आप टिक और क्रॉस का साइन मारेंगे। ओके, इसका बी पार्ट है, देखिए tick the picture which has more quantity in each box. आपका ए वन है एंड टू है, यहाँ पे एक साइड ज़्यादा पिक्चर्स हैं और एक साइड कम है, एक साइड ज़्यादा है और एक साइड कम है, साथ में बॉक्स भी बन रखे हैं। आपने क्या करना है, जिनकी मात्रा ज़्यादा है यानी मोर मतलब ज़्यादा, आपने काउंट करना है किस पिक्चर्स में ज़्यादा क्या है पिक्चर्स हैं, तो आपने क्या करना है उसमें टिक मारना है। तो आप दोनों को देखेगा ध्यान से और ध्यान से टिक मारेगा। ओके, तो आपका ए पार्ट और बी पार्ट जो है वो फाइव मार्क्स का है। ओके, Question number three, A part है इसका। What come before, before का मतलब होता है पहले। आपने इसका वन देखिए, थ्री से पहले क्या आता है वो आप लिखेंगे बॉक्स में, एंड टू जो टू नंबर का है ट्वेल्व के ऊपर क्या आता है वो आप लिखेंगे बॉक्स में। ओके, इसका बी पार्ट देखिए, what come in between, between का मतलब होता है बीच। इसका पहला वाला है ट्वेंटी फोर, फिर बॉक्स है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सिक्स के बीच में क्या आता है वो आप लिखेंगे बॉक्स के अंदर। टू वाला देखिए फोर्टी एट बॉक्स है और fifty, forty eight and fifty के बीच में क्या आता है वो आप लिखेंगे। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। इसका C part, what come after, after मतलब बाद। अब यहाँ देखिए इसका वन है थर्टीन, थर्टीन के बाद क्या आता है वो आप लिखेंगे बॉक्स में। टू वाला देखिए नाइन के बाद क्या आता है वो आप लिखेंगे बॉक्स में। ओके, तो इसका ए, इसका जो ए बी और सी पार्ट है क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर थ्री का, ये आपका थ्री मार्क्स का है। ओके, ध्यान से कीजिएगा बच्चों। अब देखिए question number four, put the correct symbol more than, less than और equal than in the box. यहाँ पे देखिए ब्रैकेट के अंदर आपका लिखा है more than, less than, equal than, यानी कि जो ऊपर साइन है उनके नाम है। तो आपने नीचे जो एग्जाम्पल दे रखे हैं, फोर एग्जाम्पल दे रखे हैं ना, तो आपने क्या करना है उनमें लगाना है। तो देखिए पहला थ्री है, फिर बॉक्स है, फिर वन है। तो आपने इसमें कौन सा साइन आएगा तो वो आप लगाएंगे बॉक्स के अंदर। फिर टू वाला देखिए टू है, बॉक्स है, फिर थ्री है, तो आपने देखना है इसमें कौन सा साइन आएगा वो आप लगाएंगे बॉक्स के अंदर। ओके, फिर थ्री वाला देखिए फोर, फिर बॉक्स, फिर फोर, यहाँ पे कौन सा साइन आएगा वो आप लिखेंगे बॉक्स के अंदर। फोर देखिए सिक्स बॉक्स है, फिर थ्री है, तो इन दोनों इन दोनों के बीच में कौन सा साइन आएगा वो बॉक्स के अंदर आप लिखेंगे। ओके, तो आपने क्या करना है, जो बता रखा है आप पहली संख्या को देखेंगे, यानी कि जो पहला नंबर है छोटा है कि बड़ा है उसको ध्यान से देखिएगा। ओके, तब आप साइन लगाएगा। ओके, ये तो आपका है टू मार्क्स का। ओके, आ गया समझ में? अब है question number five, match the shapes, यानी कि आकार। एक साइड मैंने यहाँ पे आपके जो शेप्स हैं उनके आकार, उनकी पिक्चर्स बना रखी है और दूसरी साइड उनके नाम लिखे हैं। तो आपने क्या करना है, उनको मैच करना है उनके नाम से। ओके ओके बच्चों, तो देखिए ये आपका टेन मार्क्स का है। फिर आगे बढ़ते हैं। Question number six, write the number name. यहाँ पे आपने नंबर दे रखे हैं, उनका नेम लिखना है। देखिए यहाँ पे नंबर है one, six, ten, fourteen, twenty. आगे बढ़ें, twenty six, thirty, thirty five, forty, fifty. इनका क्या लिखना है आपने, स्पेलिंग लिखनी है, यानी कि नाम। ये आपका टेन मार्क्स का है। ओके बच्चों, अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, टेबल लिखनी है आपने टू की। ओके, आपको पढ़ा रखी है, टू से लेके फाइव तक टेबल पढ़ा रखी है, तो आपने झट से लिखना है। ओके बच्चों, ये आपका टेन मार्क्स का है। तो चलिए कीजिए अपना पेपर सॉल्व, और आपके लिए ऑल द बेस्ट. अच्छे से कीजिएगा, हड़बड़ी नहीं। ओके, चलिए आप अपना पेपर कीजिए, और जब आप पूरा पेपर सॉल्व कर लेंगे, ये वाली कॉपी आप स्कूल में जमा करेंगे फाइव ओ, जब आपके पाँच बज जाएंगे, पाँच बजे से पहले आप अपनी कॉपी को जमा कर देंगे स्कूल में। ओके, तो चलिए ऑल द बेस्ट, करिए अपना पेपर, अच्छे से कीजिएगा।